Hello friends, TheTiaraTech Show में आपका स्वागत है। आ, हमारा जो लास्ट वाला वीडियो था उसमें हमने आपको PCB लेआउट बनाना सिखाया था। एक सॉफ्टवेयर में PCB लेआउट कैसे बनाते हैं ये बताया था, और आपको ये बोला भी था कि हम आपको माइक्रो कंट्रोलर से रिलेटेड एक कॉम्प्लेक्स सर्किट का भी PCB लेआउट बनाना सिखाएंगे। आज के वीडियो में हम आपको वही बताने वाले हैं। यहाँ एक एलसीडी यूज़ किया हुआ है जिसको माइक्रो कंट्रोलर के साथ हम इंटरफेस करेंगे। कुछ पुलअप रजिस्टर्स भी हमने यूज़ किए हैं इस सर्किट में, जो सर्किट आप देख रहे हैं। यहाँ क्रिस्टल ऑसिलेटर का भी यूज़ किया हुआ है, और, और जो रिले के कनेक्शंस होते हैं, रिले भी हमने इस सर्किट में यूज़ किया हुआ है। वो रिले को भी हम कैसे PCB में डिज़ाइन करते हैं ये देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, कल वाला जो हमारा PCB बना हुआ था वहीं से हम स्टार्ट करते हैं। आ, ये जो डिज़ाइन है इसमें पावर सप्लाई वाला सेक्शन है उसको एज it is रहने देते हैं। माउंटिंग होल्स पहले हटा देते हैं, आपको क्लिक करके डिलीट कर लेना है। और ये जो आपका बोर्ड है इस बोर्ड को भी आपको एक्सटेंड कर लेना है, थोड़ा आप इसको बढ़ा लेंगे क्योंकि अदर कंपोनेंट्स आने वाले हैं, लाइक माइक्रो कंट्रोलर आने वाला है, एलसीडी भी यहाँ पे हम इंटरफेस करने वाले हैं। तो इस वे से आपको पहले बोर्ड साइज़ बढ़ा लेना है। अब इसके बाद क्या करना है, आईसी वाले आइकॉन में ही जाना है और यहाँ अब जो लाइब्रेरी है इस लाइब्रेरी में PCB ये लाइब्रेरी आपको सिलेक्ट करनी है। आपको PCB नाम की एक लाइब्रेरी मिलेंगी और इसमें आपको फोर्टी डी आई एल इसको सिलेक्ट करना है। Forty D I L forty pin का माइक्रो कंट्रोलर है, इसीलिए आपको ये लेके आना पड़ेगा। ये माइक्रो कंट्रोलर आईसी का फुटप्रिंट हमको यहाँ मिल गया है। अब इस आईसी के फुटप्रिंट के बाद आपको उससे रिलेटेड जो सर्किटरी होती है, लाइक उसमें रिसेट सर्किट होता है, क्रिस्टल सर्किट होता है, वो भी बनाना है। तो रिसेट सर्किट के लिए आप डिस्क्रीट वाली लाइब्रेरी में जाइए, कैपेसिटर एक सिलेक्ट कीजिए। ये कैपेसिटर हम सिलेक्ट कर रहे हैं जो रिसेट सर्किट में यूज़ होता है। वैसे ही आपको एक रजिस्टर भी सिलेक्ट करना है, एक रजिस्टर सिलेक्ट कर लेंगे, रजिस्टर भी हम लगा देंगे। इसके बाद आपको नीचे आपको देखना है पुलअप रजिस्टर्स भी आपको फाइंड आउट करना है। नाइन पिन का पुलअप रजिस्टर आपको लेके आना है और इसको प्लेस करना है। जो माइक्रो कंट्रोलर यूज़ किया है, माइक्रो कंट्रोलर के चारों पोर्ट्स में हमने पुलअप रजिस्टर्स को लगाया है। सर्किट डायग्राम में वो दिख रहा है, तो आपको भी पुलअप रजिस्टर्स के फुटप्रिंट लेके आने हैं और जो माइक्रो कंट्रोलर है उसके चारों पोर्ट के तरफ आपको ये फुटप्रिंट अरेंज कर देने हैं। ये अभी हम पोर्ट टू के तरफ में एक पुलअप रजिस्टर रख रहे हैं और एक पोर्ट थ्री के तरफ भी रखेंगे। पोर्ट थ्री वाला जो है वो हम अंदर ही प्लेस कर दे रहे हैं क्योंकि माइक्रो कंट्रोलर आईसी जो है वो डायरेक्टली इस PCB में हम नहीं माउंट कर रहे हैं, उसके लिए एक आईसी बेस यूज़ करने वाले हैं, इसीलिए। अब इसको एस्केप करके बाहर निकल जाना है। अब आपको क्या करना है, फिर से एक बार लाइब्रेरी में जाना है और डिस्क्रीट वाला लाइब्रेरी अभी आप सिलेक्ट कर लीजिए फिर से।
डिस्क्रीट वाली लाइब्रेरी में जाके आपको क्रिस्टल ऑसिलेटर के लिए फुटप्रिंट लेके आना है। यहाँ देखिए बॉटम में आपको क्रिस्टल मिलेगा, ये क्रिस्टल को भी आप यहाँ अरेंज कर देंगे। सर्किट डायग्राम में आप देखेंगे क्रिस्टल के साथ कैपेसिटर भी लगे हैं, इसलिए आपको यहाँ पे कैपेसिटर भी लाना है। सी पी वन ये वाला कैपेसिटर हम ला लेते हैं। ये पोलैरिटी दिख रही है आपको, आप ये फुटप्रिंट यूज़ कर सकते हैं और इसमें डिस्क कैपेसिटर भी सोल्डर कर सकते हैं, इसलिए कोई उसका प्रॉब्लम नहीं है। अब ऑलमोस्ट अभी सभी कंपोनेंट आ गए हैं, इसको आप रोटेट कर लेंगे। रोटेट करके वो जो सी थ्री है इसको भी आप रोटेट कर लेंगे कंट्रोल आर प्रेस करके। अब आपको इसके कनेक्शंस करने हैं। कनेक्शन करने के लिए ऐड वायर पे आएंगे, इसको यहाँ कनेक्ट करेंगे क्योंकि जो कैपेसिटर है उसको पॉजिटिव सप्लाई लगता है। फोर्टी नंबर का पिन पे पॉजिटिव फाइव वोल्ट आता है, इसलिए हमने उसका वहाँ कनेक्शन कर दिया है। कैपेसिटर का जो सेकंड पॉइंट है उसको रजिस्टर के साथ कनेक्ट कर दिया, रजिस्टर वाला जो दूसरा पॉइंट है उसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो इस वजह से आपका रिसेट सर्किट का अभी सिर्फ कनेक्शन हुआ है। रिसेट पिन पे जो इनका मिड पॉइंट होता है उसको भी आपको कनेक्ट करना है, वो भी हम कनेक्ट करेंगे। इसके पहले अब यहाँ पे आप पुलअप रजिस्टर्स वाले कनेक्शंस भी कर लेते हैं। उसको हर एक पोर्ट से आपको कनेक्ट करना है, तो ये हम कनेक्शन करते चले जा रहे हैं। ऐसे ही आपको भी सारे कनेक्शंस कर लेने हैं। अब ये जो पहला पिन होता है पुलअप रजिस्टर का, उसको वीसीसी से जोड़ना होता है। तो हम ये पहले वाले पॉइंट को यहाँ से ले जाते हुए वीसीसी से जोड़ेंगे, जो फोर्टी पिन पे वीसीसी आने वाला है उससे हम इसको जोड़ने वाले हैं। तो इस तरीके से आपको उसको जोड़ना है। और ये जो रिसेट वाला पॉइंट है इसको भी यहाँ जोड़ लेना है। तो ये हमने रिसेट वाले पॉइंट को इसमें जोड़ लिया। अब इसके बाद ये फिर से पुलअप रजिस्टर वाले पूरे कनेक्शंस आपको कर लेने हैं। ये हम कनेक्शन कर दे रहे हैं यहाँ पे, आपको भी ऐसे ही सारे कनेक्शंस कर लेने हैं। ये कनेक्शंस हो गए हैं। अब आप देखेंगे ये जो सर्किट डायग्राम है, इस सर्किट डायग्राम में जो थर्टी वन नंबर का पिन है उसमें भी वीसीसी होता है, फाइव वोल्ट की ज़रूरत होती है। तो ये थर्टी वन नंबर की जो पिन है वहाँ से भी एक ट्रैक लेके जाएंगे और उसको फोर्टी नंबर की पिन पे हम ऐड कर देंगे। और ये जो पोर्ट थ्री के लिए पुलअप रजिस्टर लगा है उसका पहला नंबर का पिन को भी आप वहाँ जोड़ देंगे जहाँ वीसीसी की ज़रूरत होती है वहाँ। और रिमेनिंग जो कनेक्शंस हैं वो भी कर लेंगे। पोर्ट थ्री के साथ आपको पुलअप रजिस्टर्स के कनेक्शंस करने हैं, वो भी आपको ऐसे कर लेना है। तो इस वे से आपको पहले पुलअप रजिस्टर्स के कनेक्शंस करने हैं। पुलअप रजिस्टर का फुटप्रिंट भी आपको पता चल गया, नाइन पिन का वो फुटप्रिंट होता है।
अब इसके बाद आते हैं हम क्रिस्टल ऑसिलेटर के लिए। क्रिस्टल ऑसिलेटर का कनेक्शन करना है, बोर्ड का साइज़ थोड़ा बढ़ा लेते हैं। ये जो कैपेसिटर्स हैं इनको रोटेट कर लेते हैं, रोटेट करके इनको क्रिस्टल के तरफ थोड़ा अरेंज कर लेते हैं। वैसे ही उस जो दूसरा वाला कैपेसिटर है उसको भी रोटेट करके अरेंज कर लेते हैं। इसको अरेंज कर लीजिए। अरेंज करने के बाद अब फिर से ऐड ट्रैक में जाइए और ये नाइनटीन्थ नंबर का पिन है जो है वो क्रिस्टल ऑसिलेटर पे जाता है, उसको कनेक्ट कर लीजिए। एटीन्थ नंबर का जो पिन है वो भी क्रिस्टल ऑसिलेटर के दूसरे टर्मिनल पे जाता है, उसको भी आपको कनेक्ट कर लेना है। और इनका जो कॉमन पॉइंट है कैपेसिटर का वो शॉर्ट करते हुए इसको ग्राउंड करना होता है, तो ये आप ग्राउंड वाले पार्ट पे लेके चले जाएंगे। ग्राउंड ट्वेंटी नंबर के पिन पे आने वाला है, इसलिए हमने इसको ट्वेंटी नंबर के पिन से कनेक्ट कर दिया। अब ये जो एलसीडी है, एलसीडी में आप देखिए सिक्सटीन पिन की एलसीडी है, इसीलिए आपको क्या करना है, कंपोनेंट वाले इसमें जाना है, PCB वाली लाइब्रेरी में जाइए। PCB वाली लाइब्रेरी में जाके सिक्सटीन एस आई एल इसको सिलेक्ट कीजिए। सिक्सटीन एस आई एल आ गया है क्योंकि सिक्सटीन पिन की आईसी है, सॉरी सिक्सटीन पिन का एलसीडी है, इसीलिए। अब आपको इसके कनेक्शंस भी करने हैं, प्लेसमेंट कर लीजिए, आईसी से थोड़ा उसको दूर रखिए। अब ऐड ट्रैक से जाके पहले ये वाला कनेक्शन कर लीजिए। यहाँ हमने वो कनेक्शन कर दिया है। जो वीसीसी आता है सेकंड नंबर के पिन पे वीसीसी आना चाहिए, वो कर दिया। और यह ग्राउंड वाला कनेक्शन भी यहाँ पे कर दिया हुआ है। अब इसके बाद आ, आपको एक बार सर्किट डायग्राम को रेफ़र करना है, उसको आप रेफ़र कीजिए और देखिए यहाँ पे जो डेटा बस है D B zero D B seven, वो thirty nine numbers onwards connection चालू हुआ है उसका, तो आपको वैसा ही इसके कनेक्शंस करते चले जाना है। अभी ऐड ट्रैक पे जाइएगा और सेवन्थ नंबर का जो पिन है उसको थर्टी नाइन्थ नंबर की जो पिन है माइक्रो कंट्रोलर की उसके साथ कनेक्ट करिए। फिर उसके नीचे वाला पिन एट्थ नंबर की एलसीडी वाली पिन पे, ऐसा करते हुए आपको ये पूरे कनेक्शंस कर लेना है। ये डेटा बस के कनेक्शन हम कर रहे हैं, तो डेटा बस के पूरे कनेक्शन ऐसा फिनिश कर लेना है। ये लास्ट वाला आप कनेक्शन है, इसको भी हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। इस वजह से आपका डेटा बस वाले कनेक्शंस हो गए। अब ये जो और एक पुलअप रजिस्टर बचा हुआ है उसको भी हम कनेक्ट कर देते हैं। उसका पहला नंबर का पिन को हमने थर्टी वन नंबर की पिन पे कनेक्ट किया है माइक्रो कंट्रोलर की, क्योंकि वहाँ पे वो वी सी सी फाइव वोल्ट आ रहा है इसीलिए। और इस तरीके से ये पुलअप रजिस्टर का यहाँ पे कनेक्शन हो गया। ये जो फिफ्टींथ नंबर का पिन है, इसको वीसीसी देना होता है, तो हमने फिर से इसको यहाँ पे लाके कनेक्ट कर दिया है, जहाँ पे ये आ रहा है वीसीसी आ रहा है। अब जो 2.7 है ये कंट्रोल लाइंस पे जाना चाहिए, तो सिक्स नंबर का पिन है जो इनेबल है उसको कनेक्ट किया। फिफ्थ नंबर का पिन रीड राइट वाला पिन होता है, इसको 2.6 पे कनेक्ट करना है। तो ये सर्किट डायग्राम में दिया है, वैसा ही हम कनेक्शन करते चले जा रहे हैं। वैसे ही 2.5 जो है वो आर एस रजिस्टर सिलेक्ट इस पे जाना चाहिए, तो इस तरीके से अभी हम रजिस्टर सिलेक्ट वाले पॉइंट पे चले जा रहे हैं, जो कि फोर्थ नंबर का पिन है। इसका सेव भी करते चले जाना है। यहाँ आप देखोगे एक प्रीसेट भी दिख रहा है कॉन्ट्रास्ट सेटिंग के लिए, तो आपको लाइब्रेरी में जाना है और थ्री डब्ल्यू पी ये सिलेक्ट करना है। कनेक्टर वाली लाइब्रेरी में आपको वो मिलेगा। कनेक्टर वाली लाइब्रेरी में जाके थ्री डब्ल्यू पी सिलेक्ट करके लेके आना है। हम वर्टिकल माउंटिंग वाला एक प्रीसेट यूज़ कर रहे हैं, इसलिए थ्री डब्ल्यू पी का फुटप्रिंट लेके आया है। जो मल्टी टर्न पॉट होता है उसको हम यहाँ पे कनेक्ट करने वाले हैं। अब आपको इसके भी कनेक्शंस करने हैं। सर्किट डायग्राम में जैसा दिया है, एक ग्राउंड का कनेक्शन करना है, ये ग्राउंड वाला कनेक्शन आ गया। और जो सेंटर वाला पिन है इसका प्रीसेट का, वो थर्ड नंबर के पिन पे जाना चाहिए, वेरिएबल पॉइंट है वो। और सेकंड नंबर का जो पिन है वो प्रीसेट के थर्ड नंबर के पिन पे हमने कनेक्ट कर दिया। इसको आप थोड़ा सा बेंड भी कर सकते हैं, डबल क्लिक करना है आपको, एक बार क्लिक करके डबल क्लिक करके फिर नीचे ड्रैग कर देंगे तो वो बेंड हो जाती है ट्रैक्स। वैसे ही ये सारी ट्रैक्स को भी आप बेंड कर सकते हैं। आपको स्पेस मैनेजमेंट अगर करना है तो आपको बेंड करना ही पड़ेगा। बाद में यहाँ भी ग्राउंड का अरेंजमेंट करना है तो उसके लिए यहाँ एक जंपर लगाना बहुत ज़रूरी है। तो जंपर लगाने के लिए हमने वहाँ पे ऐड पैड किया और यहाँ से एक ट्रैक जोड़ दिया। अब ये जो दूसरा पैड है, इस दूसरे पैड को हमको ग्राउंड का कनेक्शन देना है। ग्राउंड हमारा पहले नंबर के पिन पे आने वाला है, इसलिए वहाँ पे ले जाके जोड़ दिया। वैसे ही ये सेकंड जो पैड है उसको माइक्रो कंट्रोलर का जो ट्वेंटी नंबर का पिन है वहाँ पे ले जाके कनेक्ट कर दिया। तो अब यहाँ आप जब PCB सोल्डर करेंगे उस समय एक एक्सटर्नल जंपर हमको लगाना होगा। इस वे से अभी एलसीडी वाला जो कनेक्शन है वो सारा हो चुका है, क्रिस्टल भी कनेक्ट हो गया है। अब आपको रिले का कनेक्शन भी बताते हैं, रिले कैसे कनेक्ट करते हैं। उसके लिए फिर से आपको लाइब्रेरी में जाना है। लाइब्रेरी में जाइए, वहाँ ओमरॉन वाला एक लाइब्रेरी होता है, उसको सिलेक्ट कीजिए और वहाँ पे जी फाइव एल ये आपको लेके आना है, इसको ऐड कर दीजिए। अब आप देखिए ये जो रिले है ये 12 वोल्ट वाला रिले है, शुगर क्यूब रिले कहते हैं इसे। इसको आपको रोटेट कर लेना है। इसको आप रोटेट कर लीजिए, जहाँ थ्री पिन्स दिख रही है उस साइड एक्सट्रीम एंड्स का कॉइल होता है, और अब इसको ड्राइव करने के लिए आपको ट्रांजिस्टर की भी ज़रूरत पड़ेगी। सर्किट डायग्राम में भी ट्रांजिस्टर के थ्रू ही उसको ड्राइव कर रहे हैं। एक एन पी एन ट्रांजिस्टर का फुटप्रिंट लेके आइएगा, वो डिस्क्रीट में आपको मिलेगा। डिस्क्रीट में अदर ट्रांजिस्टर्स भी अवेलेबल है, आप वो लेके आइए और उसको वहाँ पे प्लेस कर दीजिए। अब जो कॉइल होता है इसका, इसमें एक रजिस्टर की भी ज़रूरत है, इसलिए आप रजिस्टर भी लेके आ जाइए। और आपको डायोड भी लगेगा, फ्री व्हीलिंग डायोड की ज़रूरत होती है हमें, कॉइल के अक्रॉस उसको लगाना होता है। इस वजह से वहाँ के कंपोनेंट ला लिए। अब ये जो कॉइल होता है उस कॉइल का जो सेकंड पॉइंट होता है उसको कलेक्टर में कनेक्ट, ट्रांजिस्टर के कलेक्टर में कनेक्शन देना होता है। तो ये सबसे पहले हम दे देते हैं इसका कनेक्शन। इमीटर को ग्राउंड करना होता है तो ये इमीटर को ग्राउंड के लिए ले गया। बेस में एक रजिस्टर लगाना है। ये जो रजिस्टर है इस रजिस्टर को रोटेट कर लेते हैं, इसको बेस में लगाते हैं। बेस में लगाने के बाद थ्री पॉइंट सेवन में उसका कनेक्शन देना है तो वो भी हम दे देते हैं। जो रजिस्टर है, रजिस्टर का एक पॉइंट थ्री पॉइंट सेवन पे हमने कनेक्ट कर दिया। अब ये जो डायोड है इसको आपको रिवर्स पोलैरिटी पे लगाना होता है, मीन्स जो कैथोड हो है वो 12 वोल्ट वाले डायरेक्शन में होना चाहिए। तो ये रिले का जो दूसरा पॉइंट बचा हुआ है जो अभी कहीं पे कनेक्टेड नहीं है, यहाँ हमें 12 वोल्ट का अरेंजमेंट करना है और 12 वोल्ट हमारा टॉप साइड में अवेलेबल है। तो हम यहाँ से वो 12 वोल्ट का ट्रैक लेके आएंगे और वहाँ उसको कनेक्ट कर देंगे। इस तरीके से आपको ये कनेक्शन कंप्लीट कर लेना है। तो अभी आपका ये रिले का भी कनेक्शन हो गया है, बट रिले से जो भी डिवाइस कनेक्ट करना है उसके लिए आपको वहाँ एक कनेक्टर भी प्रोवाइड करना पड़ेगा पोल एन ओ एन सी वाले पॉइंट पे। तो ऐड पैड में जाएंगे और तीन पैड्स हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, ये प्लेस कर देंगे। अब इनका जो प्रॉपर्टी में जाके इनको चेंज भी कर लेंगे, पहले इनको सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करके प्रॉपर्टी में जाइए और इनका जो होल साइज़ है और पैड साइज़ है वो आप चेंज कर लीजिए, थोड़ा मोटा बना लीजिए उनको। अब इसके बाद इसके कनेक्शन कर लेते हैं और ये सेंटर वाला जो है ये पोल पे चले जाएंगे। इसको सेव कर लीजिए। इस वे से अभी आपका ये सर्किट कंप्लीट हो गया है। अभी जैसा आपको दिया हुआ है सर्किट डायग्राम में काफ़ी सारे आपको कंपोनेंट यहाँ पे लाके प्लेस करने हैं और देखिए काफ़ी सारे कंपोनेंट हैं, आईसीज दी हुई है, सभी को आपको लाके प्लेस करना है और कनेक्ट करते चले जाना है। इसमें जो मैक्सिमम जो स्पेस होता है वो हम ग्राउंड फिलिंग भी कर देते हैं। तो जैसे आपका कुछ कुछ स्पेस बचा हुआ है उसको आपको ग्राउंड फिल करना है वो भी कर सकते हैं। ट्रैक जो है उसको चेंज कर सकते हैं, ट्रैक का विड्थ भी आपको चेंज करना हमने बताया है। तो पहले ग्राउंड फिलिंग का बता देते हैं। ऐड में जाएंगे, वहाँ से कॉपर एरिया फिलिंग कर देंगे। ये जो मैक्सिमम रेड पार्ट दिख रहा है ये हम ग्राउंड फिलिंग कर रहे हैं, क्योंकि हम उसको वैकेंट नहीं रखते, उसको ग्राउंड से फिल कर देते हैं। इस वे से आपको जो भी एरिया बचा हुआ है उसको ग्राउंड फिल कर देना है। माउंटिंग होल्स का तो हमने आपको बताया हुआ है, बाकी के कंपोनेंट्स कैसे लेके आएंगे उसके लिए फिर से एक बार आपको गाइड कर देते हैं। PCB वाली लाइब्रेरी में जाइए और एट डी I L इसको सिलेक्ट कीजिए और ये एक आईसी का फुटप्रिंट है वो लेके आइए, उसको प्लेस कर दीजिए। दूसरा और एक आईसी उसमें यूज़ हो रहा है सर्किट डायग्राम में, उसको भी प्लेस कर दीजिए। तो इस वे से आपको सारे कंपोनेंट्स ला के उसको फाइनल एक PCB में कन्वर्ट कर लेना है और इसका अच्छा सा PCB बना लेना है। ट्रैक विड्थ भी चेंज कर लेना है, बेंड करना है जहाँ पे, वैसा आप डबल क्लिक करके उस कॉर्नर को बेंड भी कर सकते हैं। फाइनली ये सारे जब कनेक्शंस आपके हो जाएंगे तब आपका वो जो PCB है वो इस तरीके से दिखना चाहिए। तो ऐसा आपको PCB दिखेगा। होप सो हमारे इस वीडियो से आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिली होंगी और अब आप, आप खुद से भी सर्किट डायग्राम का PCB में लेआउट कन्वर्ट कर पाएंगे या PCB layout बना पाएंगे। यहाँ से काफ़ी सारी हमने जो इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करी है उसको एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिए। Thank you.